कि यह फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू मैफी एकेडमी मैं जैसर इस यूटूब चैनल मैफी एकेडमी पर आपका स्वागत करता हूं फ्रेंट्स algebraic identities के series में आज फिर हम लोग एक new identities new proof के साथ फिर से present हुए है और यह identities previous identities कहीं उपयोग करके हम लोग इसको proof करेंगे और इसकी utilize और इसकी जो importance है जो अपना important role play करता है वो हम लोग सीखेंगे तो चलिए देखते हैं आज की जो new identities है वो क्या है तो new identities है x minus a into x minus b is equal to होता है x square minus a plus b into x plus a v इसको proof करने चलेंगे तो हमें lhs part लेना होगा और हमारे पास जो lhs part है वो x minus a x minus b है अब ये x minus a और x minus b दो factor हैं और दोनों अपने आप में whole हैं तो किसी एक को इसमें से हमें break करना होगा और break करके उसके परतिक part को इस whole part से multiply करना होगा और हम लोग ऐसा काम इस तरह का जो multiplication है multiplication of algebraic expression सिख चुके है previous class में कई बार हम लोगों ने proof भी किया है algebraic identity तो हमें यहाँ पर किसी तरह की दिकत नहीं होगी तो हम लोग जब इसको break करते हैं तो x whole के साथ multiply होगा जो कि x into x minus b होगा फिर minus a होगा कूरे whole part x minus b के साथ multiplied यह हमारे लिए a है अब हम क्या करेंगे इस x का multiplication यह दोनों term के अलग अलग value के साथ करेंगे और sign का भी ख्याल करेंगे क्यों क्योंकि इसमें minus है इसमें sign भी changing होगी तो एकदम focused हो करके और एक concentrate हो करके each and every term को बहुत ही अच्छे से multiply हमें करना पड़ेगा तरवज minus और plus में mistake हो सकता है तो x में x से multiply हुए तो हमारे पास x square आया x plus के साथ है और minus b है तो minus की value होगी b x हो जाएगा minus a और x minus a x हो जाएगा और ये minus और ये minus तो minus into minus convert हो जाएगा plus में और a और b एक दूसरे के साथ क्या होंगे? multiplied होंगे just हम लोग देख रहे हैं कि x square अकेले है इसका कोई like term नहीं है तो इसको हम लोग as it is लिखेंगे minus b x और minus a x term like है लेकिन उनकी value अलग अलग है और sign same है तो निश्चित होगा कि हम लोग उसको aid करेंगे लेकिन different different value होने के कारण वो aid नहीं होंगे लेकिन उसमें जो common term x है उसके वारे में हम लोग कुछ काम कर सकते हैं और minus दोनों में sign same है तो उसको कर सकते हैं तो पहले हम इसको arrange कर ले ascending order में तो पहले हम लिखेंगे minus x फिर लिखेंगे minus bx plus ab अब हम लोग देखेंगे जब ऐसा कर लिए तो हम लोग देखते हैं कि x और x दोनों में common है और minus minus भी common है तो minus भी common लेंगे तो ये a और जो minus है वो plus बन जाएगा और जो x x दोनों term में था वो भी बाहर आ गया यानि हमारे पास हो गया minus a plus b into x और as it is हम लोग a भी लिख लेंगे जब ऐसा हम किये तो हमें जो required result rhs थी वो हमें मिल चुकी है और यही हमें proof भी करना था तो बहुत ही easily और असानी तरीके से हमने rhs part को और अपनी identities को enjoy करते हुए हमने proof किया और यह friends बहुत ही useful और बहुत मज़ा आ रहा है मुझे तो बहुत मज़ा आ रहा है आप अपना feedback आप अपनी जो intention है इन identities के परती और इस identities के स्रीज के परती अपना feedback अपना comment में दें ताकि हम लोग इसको और ज्यादा से ज्यादा अच्छा कर सके बहतर कर सके और इस identities से related और भी जो query है आप अप लोग comment में डाल करके comment में पूछ सकते हैं और इससे ज्यादा से ज्यादा हम लोग create होकर के creative way से next और new new तरीके से new new proof के साथ फिर से हम लोग इस channel पर available होंगे और आप लोग को provide करेंगे तो friends आज इतना ही इस channel को ज्यादा से ज्यादा share करें, subscribe करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचने में हमें मदद करें तब तक के लिए धन्यवाद, thanks for watching us